Hello Dosto, आज की इस वीडियो में हम लाइव देखने वाले हैं कि yono sbi में पहली बार रजिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है। अगर आप yono sbi में नया रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तब आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। पहला तो यह कि आप जिस फोन में yono sbi में रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उस फोन का operating system Android version nine या उससे ज़्यादा का होना चाहिए, क्योंकि yono sbi के नए अपडेट में बताया गया है कि यह एप्लीकेशन उसी फोन में चलेगा जिस फोन का operating system Android version nine या उससे ज़्यादा का हो। और दूसरा तो यह कि आपका register नंबर वाला सिम, यानी कि जो नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक है उस नंबर का सिम आपके फोन में लगा होना चाहिए, क्योंकि yono sbi के नए अपडेट में सिम बाइंडिंग फीचर को भी इंक्लूड किया गया है। इसके तहत आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल तभी कर पाएंगे जब आपका register नंबर आपके फोन में लगा हो। और एक चीज का ध्यान रखें, आपका register मोबाइल नंबर किसी वैलिड पैक से रिचार्ज हो, वरना ओ टी पी की प्रॉब्लम हो सकती है। तो चलिए अब योनो में रजिस्ट्रेशन करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने फोन के प्ले स्टोर से yono sbi application को इंस्टॉल करें। एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद इसे ओपन करें। एप्लीकेशन ओपन होते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होता है जिसमें yono sbi का नया लोगो दिखाया जाता है। उसके बाद एक पॉपअप देखने को मिलता है जिसमें आपसे लोकेशन का परमिशन मांगा जा रहा है। तो इस जगह वाइल यूजिंग the app वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। लोकेशन का परमिशन देते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता है। तो इस जगह register now वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। register now पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपसे सिम कार्ड सेलेक्ट करने को कहा जाता है। तो इस जगह आप उसी सिम कार्ड को सिलेक्ट करें जिसका नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक हो। अगर आपके फोन में एक ही सिम कार्ड लगा हुआ है तो इस जगह आपको एक ही सिम कार्ड शो करेगा। बस आपको ध्यान रखना है आपका वह सिम आपके बैंक अकाउंट से लिंक हो। इस जगह मेरा पहला सिम बैंक अकाउंट से लिंक है तो इस जगह मैं सिम वन को सिलेक्ट करता हूं। सिम सेलेक्ट करने के बाद नीचे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही टाइमर ऑन हो जाता है। बेसिकली इस जगह यह चेक किया जा रहा है कि आपने जो सिम कार्ड सेलेक्ट किया है वह आपके बैंक अकाउंट से लिंक है या नहीं। सिम वेरीफाई होने के बाद एक नया पेज देखने को मिलता है जिसमें एक मैसेज शो होता है, create your S B I internet banking credential. तो इस जगह प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। प्रोसीड पर क्लिक करते ही एक कंसेंट का पेज देखने को मिलता है। इस जगह यह बताया जाता है कि आप yono sbi में जो यूजर नेम और पासवर्ड बनाएंगे आप उस यूजर नेम और पासवर्ड की सहायता से yono S B I lite application में भी लॉगिन हो सकते हैं। तो इस जगह नीचे यस I agree पर क्लिक करें। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें योनो में रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको दो ऑप्शन दिए जाते हैं। पहला तो यह register for YONO with my A T M card, यानी कि आप एटीएम कार्ड के डिटेल्स को वेरीफाई करके yono sbi में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और दूसरा है register with अकाउंट डिटेल्स, आप अपने बैंक अकाउंट डिटेल्स को वेरीफाई करके भी इस एप्लीकेशन में register कर सकते हैं। बट इस मेथड के लिए आपको एक बार बैंक विजिट करना पड़ेगा और जब आप बैंक में वेरिफिकेशन कंप्लीट करवा लेंगे तभी इसमें आगे प्रोसीड कर सकते हैं। तो इस जगह मैं घर बैठे ही इस एप्लीकेशन में रजिस्ट्रेशन करने वाला हूं, इसलिए मैं इस जगह फर्स्ट ऑप्शन यानी कि register for YONO with my A T M card पर क्लिक कर रहा हूं। इस ऑप्शन पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपसे कुछ अकाउंट डिटेल्स एंटर करने को कहा जाता है। तो सबसे पहले इस जगह आप अपना बैंक अकाउंट नंबर एंटर करें। आप इस जगह आई वाले सिंबल पर क्लिक करके देख सकते हैं कि आपने जो भी अकाउंट नंबर एंटर किया है वह सही है या नहीं। तो अकाउंट नंबर एंटर करने के बाद नीचे इस जगह डेट ऑफ बर्थ को चूज करें। इसके लिए इस जगह कैलेंडर वाले आइकन पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करते ही कैलेंडर ओपन होता है। तो इस जगह आप पहले मंथ को सिलेक्ट करें, उसके बाद ईयर को सिलेक्ट करें, और लास्ट में डेट को सिलेक्ट करें। उसके बाद इस जगह लास्ट वाला ऑप्शन ऑप्शनल होता है, इसे फिल करने की आवश्यकता नहीं है, इसको ऐसा ही छोड़ दें। तो इन दोनों डिटेल्स को फिल करने के बाद नीचे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपको ओ टी पी एंटर करने को कहा जाता है। साथ ही आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी भेज दी जाती है, तो अपने रजिस्टर नंबर पर आए हुए ओ टी पी को इस जगह एंटर करें। अगर इस जगह ओ टी पी आने में थोड़ा टाइम लग जाए तब इस जगह आप रिसेंड ओ टी पी पर क्लिक कर सकते हैं। ओ टी पी एंटर करने के बाद नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। सबमिट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपसे ट्रांजैक्शन राइट को सिलेक्ट करने को कहा जाता है। तो इस जगह मैं इन तीनों राइट्स के बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं। फर्स्ट वाला ऑप्शन होता है व्यू का। अगर आप इस राइट को सिलेक्ट करेंगे तब आप सिर्फ अपने अकाउंट का कुछ डिटेल्स चेक कर सकते हैं, जैसे कि आप बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं या आप अपना ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देख सकते हैं। और अगर आप सेकेंड राइट को सिलेक्ट करते हैं तब आपको कुछ लिमिटेड ट्रांजैक्शन ही मिलते हैं, जैसे कि आप बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, छोटा मोटा फंड ट्रांसफर कर सकते हैं। इससे ज्यादा आपको कुछ भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। उसके बाद है फुल का। अगर आप फुल राइट को सिलेक्ट करते हैं तब आप yono sbi के जरिए होने वाले सभी प्रकार के ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, यानी कि आप बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, इसके अलावा फंड ट्रांसफर कर सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं और इस एप्लीकेशन में जितने भी फीचर्स हैं लगभग सारे फीचर्स को एक्सेस कर सकते हैं। इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा हमेशा फुल वाले राइट को ही सिलेक्ट करें। तो फुल पर क्लिक करने के बाद नीचे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपसे ए टी एम कार्ड का कुछ डिटेल्स फिल करने को कहा जाता है। तो इस जगह आप अपने ए टी एम कार्ड के लास्ट के छह डिजिट को ही एंटर करें। तो इस जगह ए टी एम कार्ड के लास्ट के सिक्स डिजिट को एंटर करने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपके ए टी एम कार्ड का पिन एंटर करने को कहा जाता है। तो इस जगह आप अपने ए टी एम कार्ड के चार अंकों का पिन एंटर करें। आप उसी पिन को एंटर करें जिसकी सहायता से आप ए टी एम से पैसे निकालते हैं। तो इस जगह ए टी एम पिन एंटर करने के बाद नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। सबमिट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपको यूजर नेम और पासवर्ड बनाने को कहा जाता है। तो इस जगह आप अपने पसंद के यूजर नेम को बना सकते हैं। इस जगह आप यूजर नेम का फॉर्मेट देख सकते हैं। User name minimum three character का और मैक्सिमम ट्वेंटी कैरेक्टर का हो सकता है। तो इस जगह आप अपने पसंद का यूजर नेम एंटर करें। इस जगह बताना चाहूंगा, यदि आप किसी यूजर नेम को एंटर करते हैं और वह यूजर नेम अवेलेबल ना हो तब आप उसमें थोड़ी बहुत चेंजेस कर सकते हैं ताकि आपका यूजर नेम एक्सेप्ट हो जाए। उसके बाद नीचे इस जगह एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड को बनाएं। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाने के लिए आप capital letter, small letter, number और कुछ स्पेशल कैरेक्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक चीज का ध्यान रखें, आपका पासवर्ड कम से कम आठ अंकों का होना चाहिए। तो इस जगह पासवर्ड एंटर करें। उसके बाद इस जगह री एंटर पासवर्ड की जगह सेम पासवर्ड को री एंटर करें। उसके बाद नीचे कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। कंफर्म पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें सक्सेसफुल का एक पॉपअप शो होता है, यानी कि आपका यूजर नेम और पासवर्ड बनकर तैयार हो चुका है। अब आपको एक लास्ट काम करना है कि आपको एक एमपिन सेट करना है ताकि आपको इस एप्लीकेशन में लॉगिन करने के लिए बार बार यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करने की आवश्यकता न पड़े। तो एमपिन सेट करने के लिए इस जगह सेट एमपिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। सेट एमपिन पर क्लिक करते ही कंसेंट का एक पेज शो होता है। तो इस जगह थोड़ा स्क्रॉल करें। इस जगह आप चाहें तो कंसेंट को पढ़ सकते हैं। उसके बाद नीचे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपसे एमपिन सेट करने को कहा जाता है। तो इस जगह आप अपने पसंद के छह अंकों का एमपिन सेट कर सकते हैं। बट एक चीज बताना चाहूंगा, एमपिन के लिए कुछ कंडीशंस होती है, मैं उसे एग्जाम्पल के साथ बता देता हूं।
पहले मैं कंडीशन बता देता हूं। एमपिन का कंडीशन होता है कि एमपिन छह डिजिट का होना चाहिए। एमपिन में कोई सा भी नंबर रिपीट नहीं होना चाहिए, यानी कि आपने जो नंबर एक बार डाल दिया है उस नंबर को दोबारा एंटर ना करें। और एमपिन में दो डिजिट लगातार नहीं होना चाहिए, जैसे कि आप एक के बाद दो, दो के बाद तीन, इस तरह से नहीं लिख सकते हैं। तो मैं एमपिन का कुछ एग्जाम्पल बता देता हूं। आप इस जगह देख सकते हैं कोई सा भी नंबर रिपीट नहीं है और कोई सा भी नंबर लगातार क्रम में भी नहीं है। तो इस तरह का एमपिन आप सेट कर सकते हैं। तो इस जगह आप एमपिन को एंटर करें, उसके बाद नीचे इस बॉक्स में सेम एमपिन को री एंटर करें। उसके बाद सबसे नीचे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही एक नया पेज ओपन होता है जिसमें आपसे ओ टी पी एंटर करने को कहा जाता है और आपके नंबर पर एक ओ टी पी भेज दी जाती है। तो इस जगह आप अपने नंबर पर आए हुए ओ टी पी को एंटर करें। ओ टी पी एंटर करने के बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही कॉन्ग्रेचुलेशंस का एक पॉपअप शो होता है। तो इस जगह ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करें। ओके पर क्लिक करते ही आप yono sbi के होम पेज पर रिडायरेक्ट हो जाते हैं। अगर आप डायरेक्ट इस पेज पर ना पहुंचे तब आप इस एप्लीकेशन को क्लोज कर दें। उसके बाद जब आप दोबारा ओपन करेंगे तब आपसे एमपिन एंटर करने को कहा जाएगा। तो एमपिन एंटर करके आप इसी पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो इस जगह yono sbi के कई सारे फीचर्स दिखाए जा रहे हैं। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इन सारे फीचर्स की जानकारी दे दूंगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आपका कुछ और भी डाउट हो तो कमेंट जरूर करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दें।